तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के डेली इन्फरानियोज दोस्तों पहले अपडेट नेशनल बैंक फोर अग्रिकल्चर और रूरल डेवलप्मेंट इन सॉट नबाड से आ रही है जहां पे आल टाइम हाई एमॉन 1236 करोड रुपए अवेलेवल किये गए है असम के रूरल कनेक्टिविटी को इंप्रूफ करने के लिए जिसमें रोड्स और ब्रीजेस का कंस्ट्रक्शन किया जाएगा 2020 से किस फैनेंसियल एर के लिए इसमें नियो 610 किलोमेटर लेंग्ट रूरल रोड को डेवलप किये जाएंगे जिससे 1255 गाओं को बेनिफिट मिल जाएगा द दोस्तो अगली अपडेट मुंबाई कोस्टर रोड प्रजेक्ट को लेकर आ रहे हैं जाएं जाएं जाए जिसमें हर पाइल सेपरेटली हर पिलर के लिए यूस किया जाएगा जिसमें कंस्ट्रक्शन वर्क के साथ समय की वी बचत होगी बनाने में और साथ हीं कंस्ट्रक् एवं उत्तम महावियान पीम कुसुम प्रोग्राम के अंडर दोस्तों अगली अपडेट अग्रिकल्टर सेक्टर के तरफ से आ रही जहां पे इंडिया का अग्रिकल्टर सेक्टर 2020-21 financial year में 17.5% तक ग्रोग हुआ है जिसमें 41.8 billion dollar export किये गए है बेसिकली lockdown लगने से सारे वरकर अपने अपने state चले गए थे और काम ना रहने से अपना अग्रिकल्टर में जिससे ये ग्रोथ देखने को मिल रहा है दोस्तो अगली अपडेट सैंसंग कनेक्टेट टेकनोलोजी सॉलिशन प्रोवाइडर हर्मन के तरफ से आ रही है जहां पर हर्मन ने इंडिया में 5G टेस्टिंग लैप्स को अपन कर दिया है अपकमिंग डिवाइजस के लिए चिपसेट कनफरमेंस टेस्टिंग, प्री सर्डिफिकेशन टेस्टिंग, नेटवर्क ऑपरेटर एप्रूबल टेस्टिंग किया जाएगा इसमें तो दोस्तो यही आज का डेली इंफरानिउस आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास के बेल आइकन को क्लिक कर दे, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ, आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए, लाइक करें द